नमस्कार दोस्तों, byju's आईएएस में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने 16 अगस्त 2020 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार के प्रमुख आर्टिकल्स की हम यहाँ पर समीक्षा करेंगे और प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो भी आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे। हम अपनी पहली न्यूज़ पर आते हैं। तो हमारी जो पहली न्यूज़ है वो प्रधानमंत्री के लाल किले पर जो संबोधन है उससे संबंधित है। प्रधानमंत्री के द्वारा लाल किले की प्राचीर से जब भाषण दिया जाता है तो देश को संबोधित करते हुए उनके द्वारा कई प्रकार की घोषणाएं की जाती हैं। लाल किले से जो घोषणाएं की जाती हैं आगे चलकर वो वास्तविकता में अस्तित्व में आती हैं। इसी कड़ी में देखें तो प्रधानमंत्री के द्वारा यहाँ पर काफ़ी घोषणाएं की गई हैं और उसी में हम एक महत्वपूर्ण जो सरकार की जो योजना आ रही है जिसको नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन कहा गया है, यानी राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन, उसके संबंध में चर्चा करेंगे। इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री के द्वारा एक महत्वपूर्ण घोषणा की गई है कि लड़कियों के लिए विवाह की जो आयु सीमा है उसमें कुछ वृद्धि करने की संभावनाएं हैं और उस पर विचार करने के लिए सरकार की तरफ से एक कमेटी बनाई गई है। उसकी सिफारिश आते ही इस तरह के परिवर्तन किए जाएंगे, क्योंकि अगर मां बनने की आयु को भारत में बढ़ाना है लड़कियों के लिए तो कहीं ना कहीं विवाह करने की जो आयु है उसमें एक तरह से बढ़ोतरी करनी पड़ेगी। और माना जा रहा है कि भारत में स्वास्थ्य क्षेत्र में दूरगामी परिवर्तन लाने के लिए एक ये बड़ा कदम हो सकता है। तो हम प्रधानमंत्री के भाषण से इन दो प्रमुख जो घोषणाएं हैं उनके ऊपर चर्चा करेंगे। वैसे आप ध्यान रखें कि प्रधानमंत्री के द्वारा यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण जो बातें की गई हैं, अगर हम प्रमुख घोषणाओं की बात करें तो प्रमुख घोषणा में पहली बार है कि किसी प्रधानमंत्री के द्वारा लाल किले की प्राचीर से अपने भाषण में मासिक धर्म से संबंधित समस्याओं के बारे में बात की गई है और किस तरह से सैनिटरी पैड का बड़े पैमाने पर भारत में बहुत सस्ते दामों पर वितरण किया गया है, इसको प्रधानमंत्री के द्वारा बताया गया है। और एक रुपए की कीमत से जो सैनिटरी पैड है उनको 6000 जो जन औषधि केंद्र है वहां पर वितरित किया गया है। और माना जाता है कि सैनिटरी पैड लड़कियों के साथ में मासिक धर्म में जो भी विभिन्न प्रकार की बीमारियां या समस्याएं उससे संबंधित हैं उनको रोकने में काफी प्रभावी है। तो प्रधानमंत्री के द्वारा लाल किले से भाषण में इसको जब बताया गया है तो कहीं ना कहीं मासिक धर्म से संबंधित एक जो कह सकते हैं समाज में एक तरह का प्रतिबंधित जो माहौल है इसके बारे में बात नहीं की जाती है, ये कहीं ना कहीं खत्म होगा। सैनिटरी पैड का जो उपयोग है वो स्वास्थ्य से संबंधित एक आवश्यकता के रूप में भारत में आगे बढ़ेगा। और प्रधानमंत्री के इस भाषण में जिक्र करने के बाद कहीं ना कहीं इसके लिए जो भारत में जागरूकता है वो बढ़ेगी। प्रधानमंत्री की दूसरी एक महत्वपूर्ण घोषणा है कि आने वाले हजार दिन के अंदर अंदर भारत के जो छह लाख गांव हैं वहां पर ऑप्टिकल फाइबर का जो नेटवर्क है वो बिछा दिया जाएगा। अभी आप ध्यान रखें कि चेन्नई को पोर्ट ब्लेयर से जो ऑप्टिकल फाइबर का नेटवर्क है उससे जोड़ा गया है। इसी कड़ी में अगर आप देखें तो छह लाख गांव तक ऑप्टिकल फाइबर का नेटवर्क बिछाया जाएगा, तो वहां पर हाई स्पीड इंटरनेट पहुंचाया जाएगा।
डिजिटलीकरण अगर गांव तक विस्तारित होगा तो सरकार की विभिन्न योजनाओं की जो पहुंच है वो ग्रामीण क्षेत्र तक बढ़ेगी। ये इसका एक प्रमुख उद्देश्य आप मान सकते हैं। इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री ने घोषणा की है कि पच्चीस हजार करोड़ रुपए का एक कोष दिया जाएगा, जिसमें से जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट यानी आवास की ऐसी योजनाएं जो वर्तमान में निर्माण की अलग-अलग अवस्थाओं में हैं, उनको पूरा करने के लिए फंड उपयोग किया जाएगा। तो सभी को आवास देना ये भी 2022 तक के लिए भारत सरकार के प्रमुख लक्ष्यों में है। तो इसकी पूर्ति के लिए सरकार की तरफ से ये घोषणा प्रधानमंत्री के द्वारा लाल किले से की गई है। तो अब आगे के अगर हम पार्ट पर प्रमुख घोषणा की बात करें तो हम नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का यहाँ पर डिस्कस करेंगे। प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में कहा है कि कोरोना वायरस के समय फाइट करने में जो सबसे बड़ी समस्या आ रही थी कि भारत में अलग-अलग व्यक्तियों के जो स्वास्थ्य आंकड़े हैं वो हमारे पास उपलब्ध नहीं है। तो अगर लोगों का स्वास्थ्य आंकड़ा हमारे पास उपलब्ध नहीं है तो कोरोना वायरस से बचाव करने में कहीं ना कहीं सरकार को समस्याएं आई, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो लोग विभिन्न प्रकार की बीमारियों से ग्रसित हैं, जैसे मान लीजिए हृदय संबंधी कोई बीमारी है या किडनी संबंधी कोई बीमारी है या श्वसन संबंधी कोई बीमारी है, तो कोरोना वायरस का प्रभाव उनके ऊपर ज़्यादा है। तो अगर ऐसे लोगों का आंकड़ा हमारे पास होता तो कहीं ना कहीं उनको सुरक्षित करने के उपाय ज़्यादा आसानी से किए जा सकते थे। तो कोरोना वायरस की फाइट में सरकार को यह महसूस हुआ कि भारत में लोगों का एक स्वास्थ्य आंकड़ा होना चाहिए और ये डिजिटल रूप में रहना चाहिए। तो डिजिटल रूप में स्वास्थ्य आंकड़े को इकट्ठा करना ये इस मिशन का प्रमुख उद्देश्य है। इस नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के द्वारा भारत सरकार एक तरह से सभी का एक स्वास्थ्य अकाउंट, हेल्थ अकाउंट एक तरह से बनाएगी। अब अगर ये स्वास्थ्य खाता या हेल्थ अकाउंट बनाया जाएगा तो सभी व्यक्तियों को एक तरह का आप कह सकते हैं कि हेल्थ आईडी दिया जाएगा। हेल्थ आईडी की अगर हम बात करें तो किसी व्यक्ति के द्वारा विभिन्न प्रकार के जो टेस्ट कराए गए हैं, जैसे मान लीजिए उसके ब्लड टेस्ट के संबंधित रिपोर्ट है, या कोई उसने एक्सरे कराया या कोई सीटी स्कैन कराया, तो जो भी इस तरह के टेस्ट उसने कराए हैं उसके आंकड़े हेल्थ आईडी में रखे जाएंगे। अगर किसी विशेष बीमारी से वो ग्रसित है तो उसके आंकड़े होंगे, और उसकी जो भी मेडिकल रिपोर्ट है, मान लीजिए किसी अस्पताल में वो एडमिट होता है तो अंतिम रूप में जब डिस्चार्ज हो रहा है तो उसकी रिपोर्ट, या प्रारंभिक अवस्था में इलाज करते समय जो भी डॉक्टर्स की अलग-अलग रिपोर्ट है उनका आंकड़ा इस हेल्थ आईडी में रखा जाएगा। और साथ-साथ जो भी बीमारी का वहां पर आकलन या डायग्नोसिस किया गया है, जब भी टेस्ट किया जाता है तो डॉक्टर्स अनुमान लगाते हैं कि इसको किस तरह की बीमारी हो सकती है, तो उसके बारे में भी जो भी डॉक्टर का डाटा है वो वहां पर संकलित होगा। तो आप ध्यान रखें, हेल्थ आईडी में ये जो विभिन्न प्रकार के आंकड़े किसी व्यक्ति के इकट्ठे किए जाएंगे, इसके लिए डॉक्टर, विभिन्न प्रकार के अस्पताल या स्वास्थ्य केंद्र वो प्रमुख कड़ी के रूप में काम करेंगे और वहां से आंकड़ा सरकार एक तरह से इकट्ठा करके इनको एक तरह से केंद्रित करेगी। अब अगर इस तरह का आंकड़ा एक हेल्थ आईडी में रहेगा तो उसके फायदे क्या हैं? भारत सरकार के द्वारा इस मिशन को शुरू करने का उद्देश्य यही है कि अगर कोई व्यक्ति किसी बीमारी से ग्रसित है या अगर पूर्व में किसी बीमारी का उसमें लक्षण रहा है तो उसके कारण उसका जो इलाज होता है उसमें परिवर्तन आ सकता है। जैसे अगर आप हमेशा स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से ग्रसित रहे हैं तो कोरोना वायरस में प्रभावित होने की आपकी संभावनाएं ज़्यादा हैं, तो आपका इलाज या आपको जो एहतियात बरतनी है, सावधानी बरतनी है, वो ज़्यादा हो सकती है।
अगर आपके हेल्थ आईडी में कोई ऐसा डाटा है कि आपको श्वसन संबंधी बीमारियाँ रही हैं तो कहीं ना कहीं आपको प्रिकॉशन लेने के लिए ज़्यादा एक तरह से कहा जा सकता है या आपको सलाह दी जा सकती है। तो ये एक तरह से इसके लाभ होंगे। तो इस प्रकार का अगर डिजिटल डाटा सरकार बनाने जा रही है तो इसके लाभ क्या-क्या हो सकते हैं? क्योंकि भारत सरकार का कहना है कि किसी भी बीमारी के इलाज के लिए अलग-अलग हॉस्पिटल्स में अलग-अलग डॉक्टर्स तक विजिट किया जाता है और अंतिम रूप में जब इलाज होता है तो पता चलता है कि पहले जिसका इलाज किया जा रहा था असली में वो बीमारी थी नहीं और गलत इलाज चल रहा था। तो ये एक बड़ा कारण है कि लोगों का जो स्वास्थ्य बिल है वो भारत में काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि हमारे पास मेडिकल या हेल्थ से संबंधित जो रिकॉर्ड है वो सभी के पास अवेलेबल नहीं है। तो अगर एक ऐसा आईडी होगा जहां पर किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य संबंधित विभिन्न प्रकार की सूचनाएं संकलित होंगी, तो अगर वो कभी आगे किसी डॉक्टर या हॉस्पिटल में विजिट करता है तो उस आईडी के माध्यम से सारी सूचनाएं डॉक्टर या जो हॉस्पिटल्स हैं वो एक्सेस कर सकते हैं और उसके आधार पर किसी व्यक्ति का सटीक इलाज किया जा सकता है। तो इसको सुनिश्चित करना इस डिजिटल हेल्थ मिशन का एक प्रमुख उद्देश्य है। तो इसके लाभ आप देखिए, हेल्थ आईडी में विभिन्न प्रकार की जो सूचनाएं आपके स्वास्थ्य से संबंधित संकलित हैं उनके आधार पर आगे अगर आप किसी भी इलाज के लिए जाते हैं तो आप सही डॉक्टर तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि आपकी जो मेडिकल हिस्ट्री है वो कहीं ना कहीं डॉक्टर को किस जगह आपको जाना है। जैसे मान लीजिए अगर आपको श्वसन संबंधी बीमारियां रही हैं तो आप अगर आगे चलकर किसी समस्या में आते हैं तो सबसे पहले आप ऐसे डॉक्टर के पास जाएं जो श्वसन संबंधी बीमारियों के लिए स्पेशलिस्ट है। तो सही डॉक्टर तक पहुंचना वो आपको एक तरह से आसान हो जाएगा और जो भी डॉक्टर आपकी बीमारी के लिए आवश्यक है वहां अपॉइंटमेंट प्राप्त करना आपके लिए आसान होगा, क्योंकि डॉक्टर आपकी आईडी के आधार पर सुनिश्चित कर सकता है कि स्पेसिफिक बीमारी में वो इलाज करने के लिए सक्षम है। जैसे मान लीजिए अगर कोई कार्डियक स्पेशलिस्ट है, यानी हृदय रोग संबंधी बीमारियों का कोई स्पेशलिस्ट है, और अगर आपको इस तरह की कोई बीमारी नहीं है और आपको अंदेशा है कि आप वहां पर गए हुए हैं, तो हेल्थ आईडी के आधार पर एक अनुमान लगाना संभव हो सकता है। तो सही डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आप प्राप्त कर पाएंगे, इसमें भी इस हेल्थ आईडी से मदद मिलेगी। आप जिस हॉस्पिटल में विजिट करेंगे उस हॉस्पिटल में आपकी विशेष बीमारी से संबंधित सुविधाएं हैं या नहीं है, इसका आंकड़ा होगा तो आपको मल्टीपल यानी एक से ज़्यादा अस्पतालों में विजिट करना नहीं पड़ेगा। तो ये भी एक तरह से जो खर्चा होता है उसको कम करने में कहीं ना कहीं योगदान करेगा। और आपका पुराना जो हेल्थ रिकॉर्ड है उसमें जो दवाएं आपको दी गई हैं उसके आधार पर भविष्य में जो बीमारियां हैं उनमें जो दवाएं दी गई उनको एक तरह से निर्धारित किया जा सकता है। मान लीजिए कोई विशेष प्रकार की दवाओं की कैटेगरी है जो आपके ऊपर साइड इफेक्ट ज़्यादा दिखाती है, जिसका आपके हेल्थ आईडी में वर्णन किया गया है या जिक्र किया गया है, तो आगे जब बीमारियों का इलाज होगा आपका तो उन दवाओं का उपयोग करने से डॉक्टर बचेंगे। तो सही प्रिस्क्रिप्शन आपको दवा का दिया जा सके, ये भी कहीं ना कहीं इस हेल्थ आईडी के माध्यम से सुनिश्चित किया जा सकेगा। तो सरकार की तरफ से इसे बड़े पैमाने पर लागू करने के लिए प्रयास किया जा रहा है।
भारत सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया है कि इसको लागू करने के लिए जो नोडल एजेंसी होगी वो होगा राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। एनएचए की बात करें तो यह भारत सरकार के स्वास्थ्य तथा परिवार कल्याण जो मंत्रालय है उसके साथ जुड़ा हुआ एक ऑफिस है और एनएचए के द्वारा इस जो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है उसको संचालित किया जाएगा। वर्तमान में एनएचए अगर आप देखें तो सफलतापूर्वक प्रधानमंत्री की जो आयुष्मान भारत की एक योजना है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, उसको लागू कर रहा है। एनएचए को जिम्मेदारी दी जाएगी कि जो भी हेल्थ आईडी है उनको एक तरह से किस तरह से डिजाइन करना है या किस तरह से उसको बनाना है और कैसे उसको बाहर लाना है, यानी उसमें क्या-क्या आंकड़े रखने हैं और लोगों तक ये आईडी किस तरह से पहुंचेगी, वो सारी जिम्मेदारी एनएचए के द्वारा निभाई जाएगी। तो एनडीएचएम जो योजना है उसमें नोडल एजेंसी होगा एनएचए। सरकार की तरफ से कोशिश है कि पहले इसे केंद्र शासित प्रदेश जो यूनियन टेरिटरीज हैं, यानी चंडीगढ़, लद्दाख, दादरा नगर हवेली, दमन दीव, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार और साथ साथ लक्षद्वीप, यहां पर लागू किया जाएगा और आगे चलकर धीरे धीरे पूरे भारत को उसको एक तरह से कवर किया जाएगा। भारत सरकार की तरफ से यह भी घोषणा की गई है कि ये जो योजना नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है ये वॉलंटरी होगी, यानी इसको एक तरह से स्वैच्छिक आधार पर लागू किया जाएगा और सरकार इसको किसी पर एक तरह से पूर्ण रूप से लागू नहीं करेगी। तो जो भी वॉलंटरी रूप में इसमें शामिल होना चाहते हैं वो शामिल हो सकते हैं, वो चाहे डॉक्टर्स हों, विभिन्न प्रकार के हॉस्पिटल्स हैं या जो लोग अपना आंकड़ा इसमें डालना चाहते हैं तो वो वॉलंटरी रूप में, स्वैच्छिक रूप में इसमें शामिल हो सकते हैं। भारत सरकार ने यह भी कहा है कि जब हम बात करते हैं नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, तो एनएचए एक तरह से इसमें नोडल एजेंसी जरूर है, लेकिन निजी संस्थाओं को भी एक तरह से अधिकार दिए जाएंगे कि उनके द्वारा हेल्थ आईडी के आधार पर कुछ नए प्रकार के जो प्रोडक्ट हैं वो डिजाइन किए जाएं। देखिए, इसका मतलब ये है कि अगर किसी व्यक्ति का कोई हेल्थ आईडी मान लीजिए बनता है तो उस हेल्थ आईडी के जो प्रमुख काम है वो एनएचए करेगा, लेकिन हेल्थ आईडी का उपयोग करके विभिन्न प्रकार की योजनाएं वो निजी क्षेत्र भी संचालित कर सकता है। तो हेल्थ आईडी जो बनेगा उसका उपयोग केवल सरकार करेगी ऐसा आवश्यक नहीं है, निजी संस्थाएं भी इसका उपयोग करके विभिन्न प्रकार की अपनी योजनाएं बना सकती हैं। अगर हम इस हेल्थ आईडी की बात करें तो इसके निर्माण करने की जो सारी प्रक्रिया है वो एनएचए करेगा, इसमें निजी कंपनियों का या निजी संस्थाओं का योगदान नहीं होगा। इसी के साथ साथ किस डॉक्टर से किसी मरीज का इलाज होना है या क्या सुविधाएं, कौन से हॉस्पिटल में उसको भर्ती करना है, उसके संबंधी जो मंजूरी है वो भी हेल्थ आईडी के आधार पर सरकार के द्वारा ही दी जाएगी। तो ये दो प्रमुख काम सरकार के हाथ में रहेंगे। इसके अलावा हेल्थ आईडी के आंकड़ों का उपयोग करके विभिन्न प्रकार की जो योजनाएं हैं, विभिन्न प्रकार के जो लाभ हैं वो निजी संस्थाएं भी डिजाइन कर सकती हैं। तो सरकार ने इसे एक तरह से लागू करने का जो प्रमुख हिस्सा, जिसे आप कोर हिस्सा कह सकते हैं, वो अपने पास रखा है, लेकिन इसके अन्य प्रकार के एप्लीकेशन या इसके जो अनुप्रयोग हैं उनके आधार पर अन्य योजनाएं बनाने के लिए निजी क्षेत्र को छूट दी है, क्योंकि सरकार की कोशिश है कि इसका बहुआयामी विकास हो।
और इस हेल्थ आईडी के आधार पर भारत में स्वास्थ्य सुविधाओं में दूरगामी एक तरह से परिवर्तन हो, तो इसके लिए निजी क्षेत्र को भी इसमें शामिल करने की आवश्यकता है। अब इस योजना के सफलतापूर्वक अगर लागू करना है तो इसके लिए प्रमुख रूप से जो इसमें स्टेक होल्डर्स हैं या इसमें जो भागीदार हैं उनकी एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उसमें डॉक्टर्स भी हैं, उसमें हॉस्पिटल्स भी हैं और प्रमुख रूप से राज्य सरकारें, राज्य सरकारों के सहयोग के माध्यम से इसको सफलतापूर्वक भारत में लागू किया जा सकता है। और इसके परिणाम काफी दूरगामी होंगे, क्योंकि अगर आप किसी व्यक्ति का हेल्थ आईडी के डाटा को पता करते हैं तो कहीं ना कहीं उसकी विभिन्न प्रकार की जो बीमारियां हैं उनके इलाज करने में आसानी होगी। एक समस्या यहाँ पर जो बताई जा रही है कि हेल्थ आईडी का जो आंकड़ा है उसको किस तरह से सुरक्षित रखा जाए। किसी भी व्यक्ति के स्वास्थ्य संबंधी जो आंकड़े हैं वो काफी गोपनीय होते हैं, तो उसकी गोपनीयता बनी रखें, उसकी निजता बनी रखें, ये सरकार एक तरह से सुनिश्चित करने का कार्य भी करेगी। क्योंकि इस प्रकार की अगर हेल्थ आईडी बनेगी तो इसमें सबसे बड़ी समस्या यही आ सकती है। तो अगर सरकार उसको सुरक्षित करने का एक कोई तंत्र बना पाती है तो भविष्य में भारत में स्वास्थ्य सुविधाओं में परिवर्तन लाने में ये बड़े रूप में योगदान कर पाएगी। इसी हमारे डिस्कशन के आधार पर एक मेंस का आप क्वेश्चन लिखने का प्रयास कीजिएगा ढाई सौ शब्दों में। राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन से आप क्या समझते हैं, तो जो भी इसके भाग हैं, किस कारण से बनाया जा रहा है, लाभ क्या होंगे वो आप बता सकते हैं, और यह मिशन भारत में स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाने में किस प्रकार योगदान देगा तो उसे आप बता सकते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति के पास्ट हेल्थ रिकॉर्ड को जानते हैं तो उसके आधार पर उसकी बीमारी का सटीक इलाज किया जा सकता है। जो भी उसका एक्स्ट्रा खर्च होता है, अगर मान लीजिए पहले के बीमारी के बारे में पता है तो कहीं ना कहीं टारगेट करके बीमारी को लक्षित किया जा सकता है। अदरवाइज डायग्नोज करने में विभिन्न प्रकार के टेस्ट में बहुत खर्च होता है, तो खर्च को बचाया जा सकता है। तो इलाज सटीक हो पाएगा, लोगों के खर्चे बचेंगे और स्वास्थ्य की सुविधाएं बेहतर तरीके से लोगों तक पहुंचाई जा सकती हैं। हॉस्पिटल और डॉक्टर उनको भी कहीं ना कहीं उत्तरदायी बनाया जा सकता है, क्योंकि अगर हेल्थ आईडी के अनुसार उनके पास कोई आंकड़ा उपस्थित था, उसके बाद भी अगर उन्होंने गलत इलाज किया तो कहीं ना कहीं उनको दोषी बनाया जा सकता है। तो ये विभिन्न प्रकार के लाभ हैं जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में भारत में लोगों को प्राप्त होंगे अगर राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन सफलतापूर्वक भारत में बड़े पैमाने पर लागू होता है। इसको आप अलग-अलग पैराग्राफ में डिस्कस कर सकते हैं। सेकंड न्यूज पर आते हैं हम। गवर्नमेंट में review the age of marriage. प्रधानमंत्री के द्वारा लाल किले से भाषण में ये बात कही गई है कि जो भी लड़कियों के लिए विवाह करने की जो आयु है उसमें एक तरह से सरकार परिवर्तन करने पर विचार कर रही है। क्योंकि ध्यान रखें, अगर विवाह करने की आयु सही है तो कहीं ना कहीं उनके मां बनने की जो आयु है वो भी उनके स्वास्थ्य के अनुसार सही हो सकती है। अगर प्रधानमंत्री के द्वारा लड़कियों के लिए विवाह करने की आयु को एक परिवर्तित करने के लिए बात की गई है तो कहीं ना कहीं ये उनके मां बनने की उपयुक्त आयु के साथ में संबंधित है। जितनी जल्दी एक तरह से कोई भी लड़की का विवाह होता है तो संभावनाएं उसके कम उम्र में मां बनने की बन जाती हैं, और ऐसी स्थिति में उस लड़की के स्वास्थ्य के साथ साथ जो बच्चा होगा उन दोनों के स्वास्थ्य पर असर पड़ता है। तो कहीं ना कहीं सरकार का मानना है कि ये दोनों एक तरह से आपस में संबंधित हैं। तो जो भी बच्चे भारत में पैदा हो रहे हैं उनके स्वास्थ्य की अगर हम बात करें, जो महिलाएँ माँ बन रही हैं यानी मातृ जो सुरक्षा की बात करें वो आंकड़ा भी कहीं ना कहीं, तो दोनों ही एक तरह से सरकार के लक्ष्य पर हैं। अब ये दोनों ही आपके एक तरह से संभव हो पाते हैं अगर कोई भी लड़की सही आयु में एक तरह से माँ बनती है। इस बात को लगभग आप सभी समझते हैं कि अगर उपयुक्त आयु जो 18 से 20 वर्ष की है उसके पहले अगर कोई लड़की माँ बनती है तो उसके स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव तो पड़ता ही है, जो बच्चा पैदा होगा उसके स्वास्थ्य पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो ये एक स्वास्थ्य में बड़ी समस्या दिख रही है और कहीं ना कहीं बच्चे को जन्म देते समय माँ की मृत्यु होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। तो भारत में जो मातृ मृत्यु दर है उसको भी नीचे लाना सरकार का एक यहाँ पर प्रयास है। तो जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है और साथ-साथ जो आपकी शिशु मृत्यु दर है यानी इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, दोनों इसके साथ संबंधित हैं। तो आप ध्यान रखें, अगर हम एमएमआर की बात करें, अगर हम बात करें मातृ मृत्यु अनुपात और साथ-साथ अगर हम बात करें इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट यानी शिशु मृत्यु दर, तो दोनों के ही आंकड़े एक तरह से नीचे अगर लाने हैं तो कहीं ना कहीं जो माँ है उसके स्वास्थ्य की सुरक्षा की गारंटी लेनी पड़ेगी। और यह तभी संभव हो पाएगा जब लड़कियों को सही आयु में एक तरह से जब उनका शरीर माँ बनने के लिए उपयुक्त है उस आयु में अगर वो माँ बनती हैं। तो इसके लिए कहीं ना कहीं जो विवाह करने की आयु सीमा है उसमें एक परिवर्तन करने के लिए भारत सरकार आवश्यकता महसूस कर रही है। ऐसा नहीं है कि पहली बार प्रधानमंत्री के द्वारा ही इस बात को लाल किले से अभी कहा जा रहा है। इसके पहले अगर आप देखें, वित्त मंत्री के द्वारा 1 फरवरी 2020 को अपने बजट भाषण में भी ये कहा गया था कि अगर सही आयु में कोई लड़की मां बनती है तो उसके पोषण स्तर एक तरह से मजबूत किया जा सकता है और साथ-साथ जो मातृ मृत्यु दर है, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशियो, इसको भी घटाया जा सकता है। यानी बच्चे को जन्म देते समय मां की जो मृत्यु होने की संभावनाएँ हैं उसको घटाया जा सकता है। तो महिलाओं के पोषण को बढ़ाना और एमएमआर को घटाना, ये दोनों काम किए जा सकते हैं अगर सही आयु में मां बनती हैं। तो ये कहीं ना कहीं वित्त मंत्री के द्वारा पहले भी कहा गया है। और इसी कड़ी में आप देखें तो भारत सरकार के द्वारा जून 2020 में जया जेटली के नेतृत्व में, अब इस कमेटी का नाम ध्यान रखें, जया जेटली के नेतृत्व में एक 10 सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। जया जेटली की अध्यक्षता में जो कमेटी 10 सदस्यों की बनाई गई थी, उन्हें एक तरह से यही कार्य दिया गया है कि भारत में किसी भी लड़की के मां बनने के लिए जो उपयुक्त आयु है उसके संबंध में उनके द्वारा सुझाव दिए जाएँ, या जो भारत में विवाह करने की आयु है उसके संबंध में अगर वो कोई परिवर्तन चाहते हैं तो उसके संबंध में सुधार जो बताना चाहें उसके अपने सुझाव दे सकते हैं। अभी तक इस कमेटी के जो रिपोर्ट है वो आई नहीं है और रिपोर्ट आने के साथ ही संभावना है कि इसके बारे में भारत सरकार के द्वारा प्रयास किया जाएगा।
प्रधानमंत्री के इस भाषण से एक बात बहुत क्लियर हो गई है कि अगर हम बात करें, चाहे माँ के स्वास्थ्य की अगर हम बात करें या बच्चों के हम स्वास्थ्य की बात करें, तो दोनों के जो स्वास्थ्य है उनको एक तरह से लिंक कर दिया गया है कि अगर किसी भी लड़की की शादी 20 वर्ष से आयु से पहले होती है और 20 वर्ष की आयु से पहले वो माँ बनती है, तो इसको सरकार ने एक तरह से अब लिंक किया है। पहले भी ये लिंक समझा जाता था, लेकिन अब क्लियर कट रूप में सरकार इसको सामने लेकर आ रही है। प्रधानमंत्री के द्वारा लाल किले से इस बात को कहा जा रहा है, माँ और बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर भारत सरकार कहीं ना कहीं इस एक अनुमान पर आ रही है कि 20 वर्ष से पहले जो विवाह हो रहा है लड़कियों का और वो जो माँ बन रही हैं वो कहीं ना कहीं इन दोनों के स्वास्थ्य पर असर डाल रहा है। तो 20 वर्ष से कम आयु की माँ और जो वाइफ है वो दोनों ही कहीं ना कहीं माँ के स्वास्थ्य और बच्चे के स्वास्थ्य दोनों पर विपरीत प्रभाव डाल रहे हैं। ये लिंक सरकार ने एक तरह से मान लिया है और ये आप कह सकते हैं भविष्य के लिए काफी अच्छी एक बात है, क्योंकि इसके आधार पर भारत में कई तरह के सुधार किए जा सकते हैं। अब एक रिसर्च यहाँ पर जो सामने आया है, अगर आप रिसर्च की बात करें तो इस रिसर्च को किया गया है I F P R I और साथ-साथ ये पिछले वर्ष पब्लिश हुआ था the Lancet child and adolescent health. तो ये आंकड़ा जो हम अब लिखने वाले हैं ये I F P R I और साथ में the Lancet child and adolescent health, इसमें पिछले वर्ष प्रकाशित हुआ था। अगर हम इस रिपोर्ट की बात करें जो लैंसेट में पिछले वर्ष प्रकाशित हुई है, तो इस रिपोर्ट में कहा गया है कि अगर 10 से 19 आयु वर्ष में कोई भी महिला मां बनती है तो संभावना ये है कि जो भी बच्चा पैदा होगा वो 20 से 24 आयु वर्ष में अगर कोई माँ है उसके बच्चे से 5% संभावना है कि बच्चे की लंबाई कम होगी, यानी स्टंटिंग की समस्या से बच्चा ग्रसित होगा। यानी 100 में मान के चलिए कि 5 बच्चे ऐसे होंगे जो कम लंबाई के होंगे अपने उस औसत लंबाई जो उस आयु में पाई जाती है उसकी तुलना में। अगर कोई माँ 10 से 19 वर्ष की आयु में है तो उससे जो भी बच्चा पैदा होगा उसकी लंबाई सामान्य जो बच्चे हैं उनकी तुलना में कम होगी। संभावनाएं कितनी है? 5% संभावनाएं होती हैं। तो आप मान के चलिए कि बच्चों में लंबाई का कम रह जाना वो कहीं ना कहीं माँ के सही आयु में एक तरह से माँ बनने से भी संबंधित है। और यही आंकड़ा आप देखें कि अगर 24 वर्ष से अधिक आयु में कोई महिला माँ बनती है तो उसकी तुलना में 10 से 19 वर्ष का जो माँ है उनके जो बच्चे हैं उनमें 11% संभावना ज्यादा है कि उनके बच्चों की लंबाई कम रह जाए या वो स्टंटिंग का शिकार हो जाएं। तो आप देखें कि जितना अधिक एक तरह से माँ की आयु है जो 18 या उससे कम है उससे ज्यादा जितना होगा, जैसे 20 से 24 से 24 से अधिक है, तो संभावना है कि बच्चों की जो लंबाई है वो सामान्य रहेगी या उससे ज्यादा। और अगर 10 से 19 वर्ष की आयु में कोई माँ है और उसका जो बच्चा है उसमें कहीं ना कहीं बच्चों की लंबाई सामान्य से कम रहने की संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं। 10 से 24 आयु वर्ष की जो माँ है उनके बच्चों की तुलना में 5% और 24 वर्ष से अधिक आयु की माँ है उनके बच्चों की तुलना में 11% अधिक संभावनाएं हैं।
इसके साथ ये भी आंकड़ा दिया गया कि अगर 10 से 19 आयु वर्ष में कोई माँ है तो उसके जो बच्चे हैं उन 10 परसेंट बच्चों की संभावनाएं होती हैं कि उनका वजन कम हो। किन की तुलना में हम बात करें 20 से 24 हो या उससे अधिक, तो 10 परसेंट बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो कम वजन के हों। तो यहाँ आंकड़ा क्लियर है कि अगर हम 20 वर्ष से कम आयु में कोई भी लड़की माँ बनती है तो बच्चे जो भी होंगे उसके, उनमें लंबाई और वजन उनके कम होने की संभावनाएं सामान्यतः हो सकती हैं। और ये आंकड़े कहीं ना कहीं भारत सरकार को एक तरह से विवश करते हैं कि लड़कियों की आयु जो विवाह की है और उनके माँ बनने की जो आयु है उसमें एक तरह से कुछ परिवर्तन लाया जाए। और ये अगर सुधार किया जा सके तो कहीं ना कहीं भारत में महिलाओं और जो बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य को हम कहीं ना कहीं मजबूत कर सकते हैं। अगर हम भारत में अर्ली चाइल्ड मैरिज की बात करें, यानी बाल विवाह हमारे यहाँ भारत में होता ही क्यों है, तो बाल विवाह के लिए कहीं ना कहीं जो सबसे बड़ी समस्या मानी जाती है कि हमारे यहाँ दो प्रमुख समस्या के रूप में देखा गया। पहला कहीं ना कहीं गरीबी और दूसरे पार्ट पर सुरक्षा। जब हम गरीबी की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं बाल विवाह करने का एक तरह से मकसद ये रहता है कि अगर गरीब परिवार है तो उनको लगता है कि जितनी जल्दी वो अपनी लड़की की शादी कर देंगे, कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारियों को एक तरह से वो निभा देते हैं, तो वो एक कारण के रूप में दिखता है। अगर हम लड़कियों की सुरक्षा की बात करें तो ये भी एक प्रमुख खतरा कहीं ना कहीं माना जाता है। तो उनकी शिक्षा को लेकर या अपने घर से बाहर वो जब भी पढ़ने के लिए या किसी भी काम के लिए जा रही हैं तो कितनी वो सुरक्षित हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं माँ बाप को एक बड़ी चिंता होती है। तो उनको लगता है कि विवाह करने के साथ ही उनकी वो चिंता भी समाप्त हो जाती है या उनकी जिम्मेदारी उनके पति के ऊपर चली जाती है। तो गरीबी और लड़कियों की सुरक्षा, ये दो प्रमुख ऐसे कारण हैं जो बाल विवाह को भारत में कहीं ना कहीं आगे बढ़ाते हैं। आप ध्यान रखें, भारत में बाल विवाह को रोकने के लिए सरकार की तरफ से एक कानून है, ऐसा नहीं है कि बाल विवाह को रोकने के लिए कोई सीधे तौर पर कानून नहीं है। और 2006 का ये जो चाइल्ड मैरिज एक्ट है ये कार्यरत है, लेकिन देखा गया है कि चाइल्ड मैरिज एक्ट का दुरुपयोग किया जाता है। जैसे मान लीजिए कोई 16-17 वर्ष की आयु में लड़के और लड़की ने मान लीजिए भागकर शादी किया है, तो जो पेरेंट्स हैं वो चाइल्ड मैरिज एक्ट का एक तरह से दुरुपयोग करके इस तरह से जो विवाह है उनको इलीगल ठहराकर बच्चों को जेल में डालना या इस तरह की घटनाएं होती है। तो देखा यह गया है कि इसका सटीक रूप में उपयोग सामान्य रूप में कम हुआ है, इसका दुरुपयोग ज्यादा हुआ है। तो माना यह भी जा रहा है कि सरकार चाइल्ड मैरिज एक्ट दो हज़ार छह उसको सही से लागू करें तो भारत में बाल विवाह की संभावना को घटा सकते हैं। भारत सरकार के द्वारा उपयुक्त आयु में मां बनने और विवाह की जो आयु बढ़ाने के लिए एक तरह से विचार किया जा रहा है और एक कमेटी बनाई गई है। तो अगर भारत में शिक्षा के प्रचार को एक तरह से बढ़ाया जाए तो कहीं ना कहीं इसके बारे में जागरूकता अपने आप बढ़ती है, क्योंकि शिक्षा अगर बढ़ती है तो कहीं ना कहीं लड़कियों का सशक्तिकरण होता है और शिक्षा के द्वारा वो आर्थिक रूप से भी सबल हो सकती हैं। तो अगर आप शिक्षित हैं तो आप आर्थिक रूप से सबल होते हैं और आर्थिक रूप से सबल हैं तो निर्णय लेने की क्षमता आपके अंदर आती है। यानी अगर आपका परिवार बाल विवाह पर जाता भी है तो आप उसे रोक सकते हैं। तो सरकार शिक्षा को एक तरह से बढ़ाना चाहती है और कोशिश यह है कि लड़कियां अपनी शिक्षा को पूर्ण करें, क्योंकि लड़कियां जैसे टेंथ के बाद या एट्थ के बाद स्कूल छोड़ देती हैं।
लड़कियों के द्वारा शिक्षा को जो बीच में छोड़ने का ड्रॉप आउट रेट है वो काफी ज्यादा है। अगर सरकार ड्रॉप आउट रेट लड़कियों के लिए बात करें वो घटाने में सफल हो पाती है तो कहीं ना कहीं लड़कियों की शिक्षा को हम सुनिश्चित कर पाएंगे और उनका सशक्तिकरण कहीं ना कहीं उनको निर्णय लेने के लिए एक सशक्तता देता है कि किस समय सीमा में उनको विवाह करना है या मां बनना है। तो अशिक्षा भी इसके एक बड़े कारण के रूप में देखा जाता है। तो सरकार शिक्षा पर जोर देकर भी इस तरह के कार्य कर सकती है। कानूनी रूप में अगर ऐसा कोई परिवर्तन होता है तो ये कहीं ना कहीं जो पेरेंट्स हैं उनको विवश करेगा कि वो बाल विवाह से पीछे हटें। और 2006 का जो चाइल्ड मैरिज एक्ट है उसको भी अगर कठोरतापूर्वक लागू किया जाए तो इससे भी बाल विवाह को रोका जा सकता है। सुनिश्चित किया जाए कि लड़कियां बीच में शिक्षा को न छोड़ें। तो ये कुछ ऐसे उपाय हैं जिनके माध्यम से हम एक तरह से कम आयु में जो लड़कियां मां बन रही हैं उसको रोक सकते हैं। इससे लड़कियों के स्वास्थ्य और साथ-साथ बच्चों का जो स्वास्थ्य है दोनों पर दूरगामी प्रभाव भविष्य में डाला जा सकता है। इसी डिस्कशन से संबंधित एक क्वेश्चन आप देखें, महिलाओं का पोषण, शिक्षा तथा सही आयु में मां बनना भारत में स्वास्थ्य समस्याओं के दूरगामी हल के लिए अत्यंत आवश्यक है। देखिए, दूरगामी एक तरह से प्रभाव क्या होता है कि अगर मान लीजिए मां के द्वारा सही रूप में बच्चे को जन्म न दिया जाए तो होगा क्या कि मां की मृत्यु हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में पूरे परिवार की जो स्वास्थ्य आवश्यकताएं हैं खासतौर पर बच्चों के लिए, उसको लेकर एक तरह से लापरवाही होती है और ये बच्चों के स्वास्थ्य में एक बड़ी कमी के रूप में देखा गया है। और मान लीजिए बच्चा या माँ सही रूप में बच्चे को जन्म देती है लेकिन वजन कम है या उसकी लंबाई कम है, तो ये कहीं ना कहीं स्वास्थ्य समस्या के रूप में आगे दिखता है। तो इस तरह की जो दूरगामी समस्याएं हैं वो माँ और जो बच्चा दोनों के स्वास्थ्य को अगर हम सुरक्षित कर पाएं तो उसके आधार पर कर सकते हैं। महिलाओं के पोषण को अगर हम सुनिश्चित कर सकें, और पोषण को सुनिश्चित करने के लिए सरकार के द्वारा कई तरह के उपाय किए जा रहे हैं, तो पोषण और शिक्षा को बढ़ावा देकर और सही आयु में अगर उनके मां बनने के लिए जो स्थितियां हैं वो बनाई जाएं तो ये भारत में दूरगामी परिणाम ला सकती है स्वास्थ्य में। क्योंकि अगर महिलाओं का पोषण स्तर मजबूत होगा तो कहीं ना कहीं जो बच्चे जन्म लेंगे वो भी स्वस्थ होंगे, उनके कम वजन के या कम हाइट के होने की संभावनाएं घट जाती हैं, विभिन्न प्रकार की बीमारियों से ग्रसित होने की संभावनाएं घट जाती हैं। और महिलाओं का पोषण अगर अच्छा होगा तो ये बच्चे पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। अगर महिलाएं शिक्षित हैं तो वो सही उम्र में मां बनने के लिए एक तरह से उनको जानकारी होगी, तो इससे भी आने वाले जो बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। और अगर शिक्षा उन्हें मिली है तो कहीं ना कहीं उनके आर्थिक सबल होने की संभावनाएं हैं। आर्थिक सबलता है तो महिलाएं अपने पोषण और बच्चे के पोषण दोनों के बारे में जागरूक होंगी, तो ये भी भविष्य में आने वाले जो बच्चे और जो माँ हैं उनके स्वास्थ्य को मजबूत करेंगे। तो भविष्य में जो भी एक तरह से दूरगामी समस्याएं स्वास्थ्य में आ सकती हैं माँ और बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर, उसको दूर करने में कहीं ना कहीं ये तीन प्रमुख कारक हैं, पोषण, शिक्षा और सही आयु में माँ बनना। इसमें आप जया जेटली समिति का उल्लेख कर सकते हैं। आप ये भी बता सकते हैं कि सरकार के द्वारा किस तरह से एक लिंक को मान लिया गया है कि अगर सही आयु में माँ बने कोई लड़की तो बच्चे का जो स्वास्थ्य है वो भी अच्छा होगा। तो ये लिंक अगर भारत सरकार मजबूत रूप में पहचान रही है और इसको लागू करेगी तो ये भविष्य में महिलाओं माँ और साथ साथ जो बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य को मजबूत करने में दूरगामी रूप में परिणाम दे सकता है। तो ये अंत में निष्कर्ष के रूप में आप बता सकते हैं। नेक्स्ट अपनी न्यूज पर आते हैं, government think tank flags chemical industry infrastructure shortcomings. देखिए, भारत सरकार के थिंक टैंक की अगर हम बात करें तो भारत सरकार के एक थिंक टैंक के रूप में एक संस्था काम करती है टाइफेक, यानी technology information forecasting and assessment council. तो इस टाइफेक के द्वारा, और ध्यान रखें ये जो संस्था है जो थिंक टैंक माना जाता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, ये हमारा जो साइंस मिनिस्ट्री है, विज्ञान मंत्रालय, उसके अधीन कार्य करता है। तो टाइफेक के द्वारा ये कहा गया है कि भारत में जो रसायन उद्योग है, खासतौर पर अगर हम फार्मास्यूटिकल उद्योग की बात करें, दवा निर्माण उद्योग, तो वहां पर आधारभूत बहुत सारी समस्याएं हैं। आप देखें जब गलवान घाटी का एक मुद्दा चल रहा था भारत और चीन के बीच में, तो हमने एक तरह से देखा कि लोगों के द्वारा मांग की गई कि चीन से विभिन्न प्रकार के हमारे जो आर्थिक संबंध है वो समाप्त कर दिए जाएं। तो ये करना भारत के लिए बहुत आसान नहीं है, क्योंकि अगर आप एक आंकड़ा देखें तो भारत में जितने भी अगर हम दवाएं एक तरह से बनाई जाती हैं उनमें जो भी मध्य रूप में केमिकल यूज किए जाते हैं, इनको हम केमिकल इंटरमीडिएट्स कहते हैं, या एपीआई की बात करें, जब एपीआई आप बोलते हैं तो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, जो भी दवा है उसमें जो एक तरह से एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है एपीआई, वो एक तरह से आप देखें सड़सठ परसेंट कहां से आता है, चीन से। यानी अगर मान लीजिए हमें 100 किलोग्राम इस तरह के एपीआई और केमिकल इंटरमीडिएट्स की आवश्यकता है, रसायन मध्यस्थ जो होते हैं तो दवा बनाने के मध्यस्थ के रूप में काम करते हैं। जैसे मान लीजिए ये कच्चा माल है और बी यहाँ पर एक मीडिएटर मान लीजिए कोई केमिकल की जरूरत पड़ती है, उसके आधार पर फाइनली सी कंपाउंड बनता है जो एक दवा होती है। तो इस तरह के जो मध्यस्थ हैं और दवा में जो एक्टिव रूप में रहता है, जो असर डालता है बीमारियों में, वो एक्टिव जो हिस्सा है और जो इंटरमीडिएट पार्ट है वो दोनों ही लगभग सड़सठ परसेंट कहां से आ रहा है, चीन से। तो अगर हम चीन से अपने व्यापार को पूर्ण रूप से प्रतिबंधित करते हैं तो भारत में जो दवा निर्माण उद्योग है वो बहुत बड़े खतरे में आ सकता है। तो यहाँ इस थिंक टैंक के द्वारा ये बताया गया है, टाइफेक के द्वारा, कि भारत में रसायन उद्योग का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, यानी जो अवसंरचना है, आधारभूत ढांचा है, उसमें बहुत सारी कमियां हैं, उसको दूर करने की जरूरत है। और बिना उसको दूर करे भारत में जो दवा निर्माण उद्योग है उसमें अधिक संभावनाएं नहीं बन सकती हैं और भविष्य में भारत का जो दवा निर्माण उद्योग है वो संकट की स्थिति में आ सकता है। टाइफेक का कहना है कि भारत में ना तो इस तरह की टेक्नोलॉजी उपयोग की जा रही है, ना विभिन्न प्रकार के संयंत्र हैं, ना हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर अवसंरचना है जो केमिकल का उत्पादन तो करें लेकिन कॉस्ट इफेक्टिव। देखिए उत्पादन आप करें लेकिन अगर लागत बहुत ज्यादा है तो वो दवा के मूल्य बढ़ा देगा, तो वो आपके लिए बहुत लाभ नहीं है। तो हमारे पास बहुत ज्यादा कम लागत पर उत्पादन नहीं होता है, तो ये एक समस्या है। तो हमारे यहाँ जो उत्पादन रसायन का होता है वो कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है, तो हमें एक तरह से लागत घटाने की जरूरत है। और साथ साथ इसमें पॉल्यूशन भी काफी होता है। वर्तमान में आप देखें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण की समस्याओं को लेकर काफी दबाव है भारत पर, तो हम ऐसी इकाइयों को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं जो ज्यादा पॉल्यूशन करती हैं, तो हमें कहीं ना कहीं प्रदूषण को घटाने की आवश्यकता है।
हमारे यहाँ जब लागत बढ़ी होती है तो कहीं ना कहीं चीन की तुलना में वो महंगे हो जाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बहुत ज़्यादा प्रतिस्पर्धी नहीं रह जाते हैं। अगर हम देखें जो भी सॉल्वेंट यानी एक विलेय के रूप में और विभिन्न प्रकार के जो रसायन उत्पादन किए जा रहे हैं, चाइना की तुलना में माना जाता है कि 15% लागत ज़्यादा है और ये काफ़ी बड़ी लागत है। तो अगर लागत चीन से 15% ज़्यादा होगी तो कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हमारे लिए समस्याएं बढ़ेंगी। तो हमें अपनी लागत घटाने की एक तरह से आवश्यकताएं हैं। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की अगर हम बात करें तो कोविड नाइन्टीन के समय इसका प्रभाव काफ़ी सकारात्मक देखा गया मरीजों पर, तो इस कारण से अमेरिका ने बड़े पैमाने पर इसकी डिमांड करी। बीच में हमने इसका एक्सपोर्ट रोक दिया था। तो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन अगर हम देखें तो इसका जो निर्माण है वो पूर्ण रूप से डिपेंड करता है किस पर, चीन से जो हमारे यहाँ उत्पाद आते हैं। तो चीन से जो कच्चा माल आता है उससे उत्पादित किया जाता है। तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें क्लोरोक्वीन और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दोनों के उत्पादन के लिए हम पूर्ण रूप से डिपेंड किस पर हैं, चीन पर। तो अगर चीन से हमारे व्यापारिक संबंध किसी सामरिक कारण से समाप्त होते हैं या कम होते हैं तो हमारे लिए क्लोरोक्वीन और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का उत्पादन करना आसान नहीं है। तो एक बड़ी समस्या हमारे लिए है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि भारत की तरफ से जो कंपनियां एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बनाती थी एपीआई, उनका उत्पादन तेजी से घटा है, क्योंकि अंतिम रूप में जो दवा बन रही है वो भारत में ज्यादा बनाई जा रही है। जो कच्चा माल है, इंटरमीडिएट जो केमिकल्स हैं यानी जो मध्यस्थ रसायन उपयोग किए जाते हैं, या जो एपीआई है यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है, वो एक तरह से उत्पादित नहीं किए जा रहे हैं। तो आप इस तरह से समझिए कि ए कच्चा माल है, मान लीजिए बी कच्चा माल है, और इसके आधार पर सी जो अंतिम उत्पाद है इस पर भारत का दवा निर्माण उद्योग ज्यादा ध्यान दे रहा है, और ए और बी इसको कहां से लाना है इसके बारे में बहुत ध्यान नहीं दिया जा रहा है। जो उत्पादन थोड़ा बहुत हमारे यहाँ होता था वो भी धीरे धीरे घटाया जा रहा है, क्योंकि हम अंतिम दवा निर्माण करने पर ज्यादा ध्यान केंद्रित कर रहे हैं और भारत बाहर से कच्चा माल ले रहा है। अगर हम एपीआई की बात करें जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है, या हम बात करें एक तरह से जितना भी केमिकल इंटरमीडिएट है, तो वो हम बाहर से ज्यादा ला रहे हैं। तो हमें अपने उत्पादन करना, बाहर से कच्चे माल को लाकर हमें लागत कम लग रही है। लेकिन अगर हम आगे चलकर सोचें यानी दूरगामी परिणाम देखें तो ये हमारे दवा उद्योग और रसायन उद्योग के लिए बहुत अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि अगर हम बाहरी कच्चे माल पर निर्भर होंगे और जैसा कोविड नाइन्टीन में देखा गया कि उसके प्रभाव के कारण वैश्विक स्तर पर व्यापार रुका, तो हमारा दवा निर्माण उद्योग है पूर्ण रूप से रुक सकता है। तो ये एक प्रमुख समस्या भविष्य में आ सकती है, जिसके ऊपर टाइफेक के द्वारा एक तरह से कमेंट किया गया है। अगर हम विभिन्न प्रकार की जो प्रमुख दवाएं हैं जो भारत में बड़े पैमाने पर बल्क में उत्पादन की जाती थी और जो इंटरमीडिएट्स हैं यानी जो मध्यस्थ रसायन थे उनकी अगर हम बात करें तो हमारे जो फार्मास्यूटिकल उद्योग का कुल मिलाकर जो एक्सपोर्ट होता है उनमें इनका हिस्सा घटा है। इसका मतलब है कि बड़े पैमाने पर जिन दवाओं का उपयोग होता है वैश्विक स्तर पर उसका उत्पादन हमने घटाया है। हम उन चीज़ों का ज़्यादा उत्पादन कर रहे हैं जो बाजार में ज़्यादा लाभ दे सकती हैं। तो बल्क में जो ड्रग्स भारत बनाता था और जो एक्सपोर्ट करता था वो घटा है। इंटरमीडिएट मध्यस्थ जो रसायन है उनका एक तरह से एक्सपोर्ट घटा है। तो ये दो बड़े हिस्से हैं जो भारत में निर्यात किए जाते थे पहले, उनका कमी आई है। अगर हम 2008 से 18 के बीच में देखें तो 2008 में हम 42% एक तरह से इंटरमीडिएट और जो बल्क में ड्रग हैं, जो बड़े पैमाने पर भारत में दवा उत्पादन की जाती थी, उनका निर्यात करते थे और ये निर्यात घटकर अब पहुंच गया कितने पर? 20 परसेंट। तो 22 परसेंट की कमी आई है 10 वर्षों में और ये एक बड़ी कमी है। तो ये प्रमुख समस्याओं के रूप में एक तरह से टाइफेक ने बताया है। भारत में एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट और साथ साथ इंटरमीडिएट जो रसायन यानी मध्यस्थ रसायन उपयोग किए जाते हैं दवा निर्माण में, उनको भारत बाहर से आयात कर रहा है, स्वयं उत्पादन नहीं कर रहा है और ये दवा निर्माण के लिए आने वाले समय में प्रमुख समस्याएं हैं। इसे दूर करने के लिए उपाय क्या हो सकते हैं? तो उपाय के रूप में जो सबसे प्रमुख उपाय है कि भारत में R and D, research and development, अनुसंधान विकास को बढ़ाना पड़ेगा। इसी के साथ साथ जो निवेश है अनुसंधान विकास में, दवा निर्माण क्षेत्र में, उसे बढ़ाने की आवश्यकता है। वो चाहे भारत सरकार स्वयं करे या एफडीआई को इसमें आकर्षित करे। तो विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए सरकार को विभिन्न प्रकार की जो छूट है वो देने की आवश्यकता है। वो चाहे करों के माध्यम से हो या अन्य प्रकार से सरकार रसायन उद्योग को स्थापित करने के लिए छूट दे। तो ऐसी स्थिति में भारत में जो इंटरमीडिएट केमिकल्स हैं, जो मध्यस्थ रसायन हैं और जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट एपीआई, इनका उत्पादन बढ़ेगा और ये दवा निर्माण के लिए एक तरह से कह सकते हैं एक संजीवनी बूटी की तरह कार्य करेगा। तो आने वाले समय में कहीं ना कहीं हमारा जो दवा निर्माण उद्योग है वो सरकार के द्वारा किए जाने वाले प्रयासों पर काफी हद तक निर्भर करेगा। इसी हमारे डिस्कशन के आधार पर आप मेंस का क्वेश्चन लिखने की प्रैक्टिस कीजिएगा। भारत में दवा निर्माण उद्योग की प्रमुख समस्याओं को समझाते हुए इसके हल के लिए किए जाने वाले उपाय भी बताएं। अगर दवा निर्माण के प्रमुख समस्याओं की बात करें तो यहाँ पर हमने जो अभी टाइफेक की बात करी उसकी जो रिपोर्ट आई है उसको आप जिक्र कर सकते हैं। तो उसमें आप बता सकते हैं कि लागत भारत में उत्पादन की काफ़ी ज़्यादा है। आप बता सकते हैं चीन की तुलना में पंद्रह प्रतिशत ज़्यादा है। इसके साथ साथ आप बता सकते हैं कि भारत में चाहे हम एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट की बात करें या जो इंटरमीडिएट केमिकल्स है, मध्यस्थ रसायन है, उनका उत्पादन ज़्यादा नहीं हो रहा है और हम बाहर से इसको ज़्यादा आयात कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारी लागत को और बढ़ा रहा है और आने वाले समय अगर विदेशों पर हमारी निर्भरता बढ़ेगी तो हमारा दवा निर्माण उद्योग संकट में आ सकता है। तो प्रमुख समस्याएं आप बता सकते हैं इनको। जहां तक हल करने की बात है तो हमने लास्ट में डिस्कस किया कि R and D, research and development और साथ में जो निवेश है वो इस क्षेत्र में काफी आवश्यक है। और सरकार के द्वारा विभिन्न प्रकार की छूट के माध्यम से भी जो रसायन उद्योग है उसके आगे बढ़ावा दिया जा सकता है, या विभिन्न प्रकार के जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उनमें दवा निर्माण को बढ़ावा देने के लिए सरकार कार्य कर सकती है। तो ये सब सुविधाएं इस उद्योग को एक तरह से लागत घटाकर उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रेरित करेंगी। तो ये प्रमुख सुझाव या उपाय है जिनको आप बता सकते हैं। नेक्स्ट हम न्यूज पर आते हैं। How will the Israel UAE pact impact the Gulf. Israel और यूएई के बीच में अभी इसी 13 अगस्त को जो समझौता एक तरह से हस्ताक्षर किया गया है, मध्य पूर्व एशिया की जो समस्या है उसमें किस तरह से इसका एक तरह से योगदान हो सकता है या भविष्य में इसमें क्या एक तरह से परिणाम हो सकते हैं, तो उसी आधार पर हमारा ये आर्टिकल है और उसी के संबंध में हम अपनी चर्चा कर रहे हैं।
इस समझौते के अगर हम प्रमुख बिंदुओं की बात करें तो राजनयिक संबंध यानी जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो यूएई और इसराइल के बीच में स्थापित किए जाएंगे। आप ध्यान रखें कि जो अरब वर्ल्ड है वहां पर वर्तमान में इसराइल के राजनयिक संबंध केवल इजिप्ट यानी मिस्र और जॉर्डन, इन दो देशों के साथ ही एक तरह से बने हुए हैं। तो खाड़ी के देशों में यूएई पहला देश है जिसके साथ इसराइल के राजनयिक संबंध स्थापित होने जा रहे हैं, तो काफी महत्वपूर्ण बात है। दूसरा आप देखें, इसराइल के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उनके द्वारा कई बार इस तरह की अपील की गई है या एक तरह से घोषणा की गई है कि वेस्ट बैंक, जो पश्चिमी बैंक का इलाका है, उन क्षेत्रों पर इसराइल हमले करके नए इलाकों पर कब्जा करेगा और जो वहां पर यहूदी बस्तियां उनको अपने नियंत्रण में लेगा। तो यहां पर इसराइल के द्वारा एक वादा किया गया है कि वेस्ट बैंक के क्षेत्रों पर किसी भी तरह का हमला नहीं किया जाएगा। आप वेस्ट बैंक का इलाका ध्यान रखें, जहां तक वेस्ट बैंक की बात करें तो ये इलाका वेस्ट बैंक का जो एक तरह से जॉर्डन के साथ सीमा पर पड़ जाता है। तो ये काफी महत्वपूर्ण एक तरह से निर्णय यहाँ पर इसराइल ने एक वादे के रूप में किया है। तीसरा, विभिन्न प्रकार के जो निवेश हैं वो आपस में दोनों देश करेंगे, पर्यटन को बढ़ावा देने का काम करेंगे, दोनों देशों के बीच में सीधी उड़ान शुरू की जाएंगी, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में दोनों देश आपस में संपर्क बढ़ाएंगे और राजनयिक संबंध, डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित हो रहे हैं। इसका मतलब दोनों देश एक दूसरे के यहाँ दूतावास स्थापित करेंगे। दोनों देश सुरक्षा को लेकर, दूरसंचार को लेकर, ऊर्जा के विकास को लेकर और पर्यावरण की जो समस्याएं हैं उनको लेकर भी आपस में एक तरह से कार्य करेंगे। तो आप कह सकते हैं बड़े पैमाने पर संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए दोनों देश आगे चलकर कार्य करेंगे। अगर हम मध्य पूर्व की समस्या की बात करें तो मध्य पूर्व की जो समस्या है वो 1948 के एक तरह से एक युद्ध के साथ में थी, जो इसराइल के साथ अरब देशों का पहला युद्ध था। इसमें अगर हम देखें तो मिस्र साथ में था, ट्रांस जॉर्डन साथ में था, सीरिया साथ में था और इराक। इन्होंने मिलकर इसराइल के साथ युद्ध लड़ा। इस युद्ध की समाप्ति के बाद इसराइल के द्वारा बड़े क्षेत्र पर नियंत्रण स्थापित किया गया और साथ साथ जो पश्चिमी जेरूसलम यानी जेरूसलम जो एक तरह से फिलिस्तीन और इसराइल दोनों ही अपनी राजधानी मानते हैं। अगर हम जेरूसलम की बात करें तो जेरूसलम का जो पश्चिमी इलाका है वो एक तरह से कब्जे में आ गया इसराइल के। तो ये प्रमुख रूप में एक तरह से 1948 का जो युद्ध था उसका परिणाम था। आगे चलकर अरब देश और इसराइल के बीच में और तीन युद्ध हुए। उसमें अगर आप देखें तो 1956 का स्वेज नहर को लेकर विवाद, छह दिन का लड़ा गया युद्ध, और 1973 में योम किपुर युद्ध। आप इस युद्ध को ध्यान रखें, ये UPSC में एक बार पूछा जा चुका है कि किस विवाद से संबंधित है। 1967 के इस छह दिन के युद्ध को आप ध्यान रखें क्योंकि यह महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस युद्ध में इसराइल के द्वारा जो सिनाई पेनिनसुला का पार्ट है, जो किसका हिस्सा था, इजिप्ट का, तो मिस्र के दो इलाकों पर कब्जा किया गया इसराइल के द्वारा। एक कहलाता है गाजा पट्टी और दूसरा कहलाता है सिनाई पेनिनसुला। तो ये दो ऐसे क्षेत्र हैं, ये अगर हम बात करें तो गाजा पट्टी का क्षेत्र है जो इजिप्ट से लिया गया और ये सिनाई प्रायद्वीप का हिस्सा है जिसको एक तरह से नियंत्रण में ले लिया था किसने, इसराइल ने। तो ये दो प्रमुख क्षेत्र थे जो 67 के युद्ध में इसराइल के द्वारा इजिप्ट से छीने गए। इसी के साथ साथ आप ध्यान रखें कि जॉर्डन से एक तरह से इन्होंने नियंत्रण में क्या लिया, वेस्ट बैंक का इलाका, और जेरूसलम का जो पूर्वी भाग है, अभी हमने देखा था कि 1948 का जो युद्ध था उसमें यरूशलेम का जो पूर्वी भाग था, ईस्टर्न हिस्सा, वो कब्जे में लिया था इसराइल ने, और 67 के युद्ध में पश्चिमी हिस्सा भी कब्जे में ले लिया, और सीरिया के नियंत्रण से उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया गोलन हाइट्स। आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि गोलन हाइट्स का जो विवादित क्षेत्र है वो किस देश का हिस्सा है वास्तविक रूप में। तो सीरिया के क्षेत्र का जो गोलन हाइट्स है उसको भी इसराइल ने अपने नियंत्रण में ले लिया 1967 में। और 67 के युद्ध के बाद से अरब देशों ने एक तरह से जो विवाद है वो इसराइल के साथ काफी बढ़ा लिया। 67 का युद्ध एक तरह से आप कह सकते हैं अरब और इसराइल के बीच में एक प्रमुख विवाद के रूप में माना जाता है। और आगे चलकर तीन बड़े मुद्दों पर उन्होंने कहा कि वो इसराइल का साथ नहीं देंगे, यानी इसराइल के साथ कोई शांति वार्ता नहीं होगी, किसी भी तरह की बात करने के लिए वो तैयार नहीं हुए, और इसराइल को किसी भी तरह का रिकॉग्निशन या किसी तरह की मान्यता नहीं दी जाएगी। मिस्र में अगर हम देखें तो नासिर के बाद जब अनवर सादात वहां पर राष्ट्रपति बने तो कहीं ना कहीं मिस्र ने इसराइल के साथ संबंधों को सुधारने पर विचार किया और इसमें अमेरिका ने एक तरह से सहयोग किया, और 1978 में एक समझौता हुआ, कैंप डेविड समझौता, और इसी समझौते के बाद आगे चलकर अगले वर्ष 1979 में इसराइल ने एक तरह से इजिप्ट मिस्र के साथ एक समझौता हस्ताक्षर किया, और इस समझौते के अनुसार इसराइल ने जो सिनाई प्रायद्वीप का इलाका है उसको छोड़ दिया और बदले में मिस्र ने इसराइल को मान्यता प्रदान कर दी। तो अरब देशों में पहला देश था मिस्र जिसने 1979 में इसराइल को मान्यता प्रदान करी, और कारण क्या था? 1978 का कैंप डेविड समझौता। आगे चलकर उन्नीस सौ चौरानवे में जॉर्डन के साथ इसराइल का समझौता हुआ। उन्नीस सौ चौरानवे में इसराइल जॉर्डन का समझौता हुआ और जॉर्डन ने भी इसराइल को मान्यता दे दी। और ध्यान रखें कि यहाँ पर ही एक तरह से जो फिलिस्तीन है वो देश एक तरह से अस्तित्व में आने लगा, क्योंकि जो वेस्ट बैंक का इलाका था और साथ साथ गाजा पट्टी, यानी वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी, इन दोनों को एक तरह से जो समझौता ओस्लो समझौता कहा जाता है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो के नाम पर, ओस्लो समझौते के अनुसार ये जो गाजा पट्टी का इलाका है और जो वेस्ट बैंक का इलाका है ये एक तरह से फिलिस्तीन को नियंत्रित सरकार चलाने के लिए दे दिया गया। तो इसी कड़ी में आप देखें तो कहीं ना कहीं जॉर्डन वो इसराइल के साथ शांति रूप में शामिल होता है और इसराइल को मान्यता भी एक तरह से प्रदान करता है। जॉर्डन उन्नीस सौ चौरानवे में दूसरा देश बनता है अरब देशों में जिसने इसराइल को मान्यता प्रदान करी। और तीसरे देश के रूप में आप देखें यूएई है, जब उसने इसराइल के साथ यहां पर समझौता किया है। अब यहां पर प्रश्न ये उठता है कि यूएई ने यह समझौता किया क्यों है। देखिए यूएई की अगर हम समझौते की बात करें तो अमेरिका में वर्तमान जो राष्ट्रपति रिपब्लिकन है यानी ट्रंप की अगर हम बात करें तो ट्रंप एक तरह से ईरान के साथ में जो डील की गई थी अमेरिका की, आप ध्यान रखें यूएसए ईरान की एक डील हुई थी जो ओबामा के समय में की गई थी, उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया।
तो माना यह जा रहा है कि अगर अमेरिका के राष्ट्रपति में चुनाव में किसी तरह का उलटफेर होता है और ट्रंप हारते हैं और डेमोक्रेट सरकार बनती है तो ईरान के साथ जो समझौता है उसको फिर से लागू किया जाएगा। तो जो एक तरह से मध्य पूर्व एशिया है वहां पर ईरान को कमजोर करने का एक प्रयास है ये डील। तो इस डील के माध्यम से यूएई एक तरह से अमेरिका के सहयोगी के रूप में अपने आप को दिखाना चाहता है, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है कि डेमोक्रेट राष्ट्रपति चुनाव जीतते हैं और अमेरिका ईरान की डील फिर से वापस आ जाती है जो ओबामा के समय हुई थी, तो ऐसी स्थिति में ईरान मध्य पूर्व एशिया में बहुत मजबूत हो जाएगा। और ऐसा अरब के अन्य देश नहीं चाहते हैं, खासतौर पर यूएई, सऊदी अरब इसको बिल्कुल नहीं चाहते हैं। तो आप ध्यान रखें, अमेरिका, सऊदी अरब, यूएई का एक जो ब्लॉक है वो कहीं ना कहीं चाहता है कि एक ऐसा समझौता कर लिया जाए जिसके आधार पर अगर भविष्य में ऐसी कोई संभावनाएं बनती हैं तो ईरान को कमजोर किया जा सके। अगर ट्रंप ही चुनाव जीतते हैं तो ऐसी स्थिति में ईरान को वो कमजोर करने का प्रयास करेंगे जैसा वो अभी भी कर रहे हैं। तो ये स्थिति तो यूएई और सऊदी अरब के लिए सुखद होगी। तो दोनों पक्षों में अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए यूएई एक तरह से इस तरह के एक समझौते में गया है इसराइल के साथ। यहां पर आप देखें तो वर्तमान में तुर्की और ईरान, उन्होंने इस तरह के समझौते का विरोध किया है। तो कहीं ना कहीं तुर्की और ईरान है वो विरोध में एक तरह से आ गए हैं, क्योंकि अगर यूएई यहां पर मजबूत होता है तो इसका मतलब है सऊदी अरब और अमेरिका का जो प्रभाव है वो मध्य पूर्व एशिया में बढ़ेगा, और तुर्की ईरान इस तरह का प्रभाव अमेरिका का नहीं चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं जो यहाँ समस्याएं हैं वो कई ब्लॉक्स में हैं, चाहे सऊदी अरब को लेकर जो सुन्नी एक तरह से ब्लॉक है या ईरान के नेतृत्व में जो शिया ब्लॉक है और अमेरिका की मध्यस्थता या अमेरिका का प्रभाव मध्य पूर्व एशिया में बना रहे, इन तीनों पक्षों में आपस में किस तरह से बैलेंस बना रहे, इसी को देखते हुए इस डील को साइन किया गया है। आने वाले समय में ये देखने वाली बात होगी कि किस तरह से अमेरिका, उसके साथ साथ बहरीन, उसके साथ साथ सऊदी अरब और यूएई, इनका जो एक ग्रुप है वो मध्य पूर्व एशिया में अपनी स्थिति को और मजबूत कैसे करता है, और तुर्की ईरान जैसे देश जो इसका विरोध कर रहे हैं वो किस तरह से मध्य पूर्व एशिया में अपना प्रभाव बनाए रखते हैं। तो आने वाले समय में जो यूएई की वर्तमान इजराइल डील है वो एक तरह से समय की कसौटी पर कसी जाएगी, क्योंकि अगर अमेरिका के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विपरीत परिणाम आते हैं तो इस तरह की जो समझौते हैं वो और बढ़ सकते हैं। मध्य पूर्व एशिया में यूएई की जो इसराइल से डील है वो कहीं ना कहीं अमेरिका और सऊदी अरब को एक तरह से मजबूत करता है, क्योंकि ये यूएई के प्रमुख सहयोगी के रूप में माना जाता है। तो माना जा रहा है कि अप्रत्यक्ष रूप से ये डील सऊदी अरब और अमेरिका के प्रभाव में की गई है और भविष्य में आने वाले समय में मध्य पूर्व एशिया में अमेरिका का प्रभाव और ज्यादा बढ़ सकता है। तो ऐसी संभावनाओं को कम करने के लिए ईरान और तुर्की की तरफ से प्रयास बढ़ेंगे। तो इस डील के लिए माना यह जाता है कि आने वाले समय में मध्य पूर्व एशिया में जो कॉन्फ्लिक्ट या एक तरह से विवाद की स्थिति है ये और ज्यादा प्रचंड हो सकती है या और बढ़ सकती है, अपने अपने प्रभाव को बनाए रखने के लिए।
इसी के साथ साथ इस डील के द्वारा जो फिलिस्तीन का मुद्दा है उसके बारे में कुछ खास नहीं कहा गया है, क्योंकि फिलिस्तीन एक अलग देश के रूप में उसकी सीमा निर्धारित हो जाए उसके बारे में कोई ऐसा बयान नहीं आया है। तो ये कहीं ना कहीं इस जो समझौते है उसका सबसे नकारात्मक बिंदु है कि इसराइल के साथ अगर कोई अरब देश समझौता करता है तो फिलिस्तीन के मुद्दे को वहां पर नहीं लाया गया है। तो ये कह सकते हैं अमेरिका इसराइल की एक तरह से जीत है कि बिना फिलिस्तीन के मुद्दे को शामिल किए हुए यूएई ने एक तरह से इसराइल को मान्यता प्रदान की है। तो भविष्य में फिलिस्तीन के मुद्दे को लेकर एक शांतिपूर्वक हल हो पाए, जिसमें फिलिस्तीन के लोगों के अधिकार की रक्षा हो पाए, इसको लेकर एक तरह से जो अरब देश हैं वो आशंका में आ गए हैं। तो ये भी भविष्य में देखने वाली बात होगी कि फिलिस्तीन के मुद्दे को लेकर किस तरह से मध्य पूर्व एशिया में जो हल है वो निकाला जाता है। ये मैप भी आप ध्यान रखें, हमेशा गाजा पट्टी, वेस्ट बैंक, गोलन हाइट्स आपसे पूछा गया हुआ है किस कौन सा समुद्री हिस्से में आता है, तो आप इसको प्री के हिसाब से भी ध्यान रखें। और हमारी इसी चर्चा के आधार पर एक मेंस का क्वेश्चन आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। मध्य पूर्व एशिया में शांति स्थापना में यूएई इजराइल समझौता किस प्रकार योगदान देगा, स्पष्ट करें। तो आप समझौते के बिंदु आप पहले बता देंगे और ऐतिहासिक एक पृष्ठभूमि बाद में आप दे सकते हैं मेन हिस्से में आंसर के 1948, 1956, इसके साथ साथ 1967 और साथ साथ आप बता सकते हैं कि किस तरह से 1973 में जो अरब इजराइल के युद्ध हुए उनके परिणाम क्या हुए। फिर आप बता सकते हैं किस तरह से इजिप्ट यानी मिस्र और जॉर्डन के द्वारा इजराइल से समझौता किया गया। आप बता सकते हैं कि मध्य पूर्व एशिया में ईरान एक शिया ब्लॉक को चलाता है, मजबूत रखता है, और सुन्नी जो ग्रुप है उसको एक तरह से सऊदी अरब, यूएई, अमेरिका के समर्थन से मजबूत करते हैं। तो उसी कड़ी में ये एक तरह का समझौता किया गया है, ईरान को कमजोर करना और मध्य पूर्व एशिया में जो अरब देश हैं वहां पर सऊदी अरब और यूएई का प्रभाव बढ़ना और अमेरिका के प्रभाव को बढ़ाना, ये एक तरह से इसका प्रमुख उद्देश्य है। तो आने वाले समय में अगर यूएई एक अरब देश के रूप में इसमें शामिल होता है, इसराइल को मान्यता देता है, तो कहीं ना कहीं मध्य पूर्व एशिया में शांति स्थापना के लिए सकारात्मक कदम के रूप में आप देख सकते हैं। आप लास्ट में यह भी लिख सकते हैं कि इसमें तुर्की और ईरान का जो विरोध है वो कहीं ना कहीं समस्याओं को बढ़ा सकता है, और फिलिस्तीन के मुद्दे को लेकर कुछ भी नहीं कहा गया है, तो ये भी कहीं ना कहीं मध्य पूर्व एशिया की शांति स्थापना में एक बाधा के रूप में हो सकता है। तो ये आप आशंका जो हो सकती है या जो इसमें परिणाम संभावित हो सकते हैं उसके बारे में भी आप बता सकते हैं। तो इस प्रकार से अपने आंसर को आप लिखने का एक प्रयास कर सकते हैं। आगे हमारे प्रीलिम्स के बेस पर कुछ प्री के टॉपिक्स हैं उनको हम देखते हैं। तो पहला देखें तो अमेरिका में जो मताधिकार की बात करें तो आप ध्यान रखें अमेरिका का जब संविधान स्थापित हुआ तो प्रारंभ में महिलाओं को मत देने के अधिकार नहीं थे, और ये मत देने का जो अधिकार है ये 1920 में अमेरिका में दिया गया है। तो उसी से संबंधित हमारा एक प्री का क्वेश्चन आप देखें। यूएसए में सार्वभौमिक मताधिकार प्रारंभ में सभी नागरिकों को प्राप्त था। गलत स्टेटमेंट है क्योंकि महिलाओं को नहीं था।
और महिलाओं को यह अधिकार 19वें संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया। कब? 1920 में जब यह संविधान संशोधन अमेरिका के संविधान में शामिल किया गया। तो महिलाओं को जो मताधिकार का पार्ट है वो 1920 में एक तरह से दिया गया। तो 18 अगस्त 1920 को 19वां संविधान संशोधन अमेरिका के संविधान में शामिल किया गया और महिलाओं को भी मत देने के अधिकार एक तरह से प्रदान किए गए। तो पहला गलत, दूसरा सही है, तो आंसर है आपका बी। नेक्स्ट हमारी न्यूज पर आते हैं तो यूरोप के देश बेलारूस से एक तरह से संबंधित है। देखिए बेलारूस की अगर हम बात करें तो बेलारूस ये आपका देश है और रूस का एक प्रमुख सहयोगी देश है। अगर आप सोवियत संघ की बात करें यूएसएसआर, तो यूएसएसआर में आप देखें तो बेलारूस भी एक तरह से एक हिस्से के रूप में सोवियत संघ में शामिल था। वर्तमान में जब सोवियत संघ टूटा नब्बे के दशक में, रूस एक प्रमुख देश बना और अन्य देश इसमें से अलग हुए, जैसे Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Moldova. तो उसी कड़ी में बेलारूस भी पूर्व सोवियत संघ का देश है और वर्तमान में रूस का एक प्रमुख सहयोगी देश है। और ध्यान रखें उन्नीस सौ चौरानवे से लगातार 26 वर्ष से वहां पर राष्ट्रपति पद पर हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको। तो उनके खिलाफ एक तरह से कह सकते हैं वर्तमान में बेलारूस में काफी विरोध बढ़ता जा रहा है। तो इसी संबंध में हमारा ये आर्टिकल है और हमने बेलारूस के संबंध में यहाँ पर एक क्वेश्चन लिया है। बेलारूस पूर्व सोवियत संघ का भाग रहा है, सही है। यह एक स्थल रुद्ध लैंडलॉक देश है, तो आप ध्यान रखें मैप में। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये लाटविया, लिथुआनिया, पोलैंड, उसके अलावा यूक्रेन और रूस से घिरा हुआ है। तो चारों तरफ से लैंडलॉक स्थल रुद्ध देश है, कौन सा? बेलारूस। तो यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट भी आपका ठीक है। तीसरा, अलेक्जेंडर लुकाशेंको उन्नीस सौ चौरानवे से बेलारूस के राष्ट्रपति पद पर हैं, सही स्टेटमेंट है। तो तीनों सही है, तो आंसर है आपका डी। यहाँ पर ब्लैक होल से संबंधित एक तरह से हमने दो छोटी न्यूज ली हैं। यहाँ अगर पहली देखें तो 1970 में सबसे पहले जो ब्लैक होल है उसमें से एक तरह से जो भी तरंगे निकलती थी, यानी जो भी उसमें से साउंड आता था उसको मैप किया गया था या उसको मापा गया था। और ये काम किया था सीबी विश्वेश्वर ने सबसे पहले और उसको उन्होंने पब्लिश कराया था। तो उसी के संबंध में यहाँ पर कहा गया है कि ब्लैक होल से जो भी एक तरंग निकलती है, जो साउंड निकलता है, उसको पहली बार एक तरह से मापा गया था 1970 में। तो ब्लैक होल से संबंधित एक सूचना है। एक और न्यूज अगर आप देखें, हबल टेलीस्कोप के माध्यम से एक तारे का जो प्रकाश पृथ्वी तक पहुंच रहा है उसमें कमी को दर्ज किया गया है और माना जा रहा है कि ये जो तारा है ये एक तरह से अपने जीवन काल के एक ऐसी स्थिति में आ रहा है जहां पर अंतिम रूप में ये ब्लैक होल में एक तरह से परिवर्तित हो सकता है। तो इस तारे के बारे में माना यह जा रहा है कि ये जो तारा कौन सा है, बेटलगीज स्टार। इस तारे का माना जा रहा है कि जो द्रव्यमान है वो सूर्य के द्रव्यमान का एक हजार गुना है। और सामान्यतः अगर कोई तारा हमारे सूर्य के द्रव्यमान के आठ गुना या उससे ज्यादा है तो उसके ब्लैक होल में कन्वर्ट होने की संभावना एक तरह से बढ़ जाती है।
जैसे हमने बेटलगीज स्टार के बारे में कहा, ये हमारे सूर्य के द्रव्यमान का हजार गुने से ज्यादा है, तो ऐसी स्थिति में ये ब्लैक होल में कन्वर्ट होगा। अब ब्लैक होल कहते क्यों हैं? देखिए, ब्लैक टर्म इसलिए बोला जाता है कि इस ब्लैक होल में जो गुरुत्वाकर्षण है वो इतना मजबूत होता है कि प्रकाश भी इसमें एक तरह से पार नहीं जा पाता है। तो इस कारण से ब्लैक होल की कोई इमेज खींचना या फोटो खींचना उतना आसान नहीं होता है। तो ब्लैक होल के आसपास जो रेडिएशन होता है उसके आधार पर उसकी इमेज लेने के प्रयास जरूर किए गए और वो सफल भी हुए, लेकिन पूर्ण रूप से क्योंकि ये प्रकाश को भी अपने अंदर आकर्षित कर लेता है, गुरुत्वाकर्षण बल इतना ज्यादा होता है, इसी कारण से इसे ब्लैक होल एक तरह से कहा जाता है। तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि हजारों एक तरह से सूर्य का जो द्रव्यमान है वो किसी एक छोटी जगह पर केंद्रित हो जाए तो ये ब्लैक होल एक तरह से कहलाता है। तो ब्लैक होल और हब्बल टेलीस्कोप के संबंध में हमारे दो प्री के क्वेश्चन है। पहला आप देखें, ब्लैक होल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। सभी तारे अपनी अंतिम अवस्था में ब्लैक होल में बदल सकते हैं। अभी आपको देखा ड्वार्फ स्टार यानी बौना स्टार और न्यूट्रॉन स्टार बदलते हैं, तो सभी ब्लैक होल में नहीं होंगे। ब्लैक होल मतलब सूर्य के द्रव्यमान का आठ गुना लगभग होना चाहिए या उससे ज्यादा हो, जैसा हमने बेटलगीज स्टार के बारे में कहा, तो सभी कन्वर्ट नहीं होंगे। दूसरा, हमारे सौर मंडल में सूर्य भी अंत में ब्लैक होल में बदलेगा। अभी आपको बताया कि ये ड्वार्फ स्टार या बौने एक तरह से तारे के रूप में बदलेगा, ना कि ब्लैक होल के रूप में। तो दूसरा भी गलत है। तीसरा, ब्लैक होल अत्यधिक तीव्र गुरुत्वाकर्षण का क्षेत्र जिसमें प्रकाश भी पार नहीं जा सकता है, तो तीसरा सही है, तो आंसर है आपका ए। हब्बल टेलीस्कोप के संबंध में क्वेश्चन देखें। हब्बल टेलीस्कोप के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। यह नासा की सबसे लंबे समय तक कार्य करने वाली अंतरिक्ष टेलीस्कोप है। यह आपका 1990 में छोड़ा गया था और 30 वर्ष लगभग हो रहे हैं। इसका निर्माण नासा तथा यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने मिलकर किया था। देखिए, प्रमुख रूप से नासा द्वारा प्रक्षेपित किया गया, लेकिन यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने भी इसके निर्माण में योगदान किया है। दोनों सही है। यह टेलीस्कोप पराबैंगनी, अल्ट्रावायलेट, दृश्य प्रकाश, विजिबल लाइट और अवरक्त स्पेक्ट्रम यानी इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम इसके अंतर्गत कार्य कर सकता है। यानी जो भी हमारा एक तरह से स्पेक्ट्रम है, इसमें पराबैंगनी, अल्ट्रावायलेट, विजिबल लाइट और इंफ्रारेड इनके क्षेत्र में टेलीस्कोप कार्य कर सकता है। यानी अगर अवरक्त स्पेक्ट्रम का कोई हिस्सा है तो उसकी इमेजें खींच सकता है, या पराबैंगनी की कोई इमेज है अल्ट्रावायलेट की तो उसकी भी इमेज हब्बल टेलीस्कोप ले सकता है। तो यहां पर आप देखें तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर है आपका डी। नेक्स्ट न्यूज देखें तो ये भी प्रीलिम से संबंधित है और ये बिफिडो बैक्टीरिया से संबंधित है। देखिए, बैक्टीरिया हमारे आंत में इस तरह से उपस्थित होते हैं जो हमारे पाचन में एक तरह से मदद करते हैं। बहुत सारे जो हमारे खाद्य पदार्थ हैं उनको तोड़ना, उनसे ऊर्जा उत्पादन करना और हमारे शरीर को पोषक पदार्थ देना, उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया का एक तरह से योगदान होता है। आप देखें प्रोबायोटिक यूज किए जाते हैं, तो इस तरह के काफी टीवी में आप ऐड देखते होंगे, तो बिफिडो बैक्टीरिया भी एक तरह से प्रोबायोटिक एक आप कह सकते हैं जिनको कृत्रिम रूप से बनाया जाता है। तो ये ऐसे बैक्टीरिया हैं जो हमारी आंत में एक तरह से होते हैं सामान्य रूप में और इनको कृत्रिम रूप में बनाकर भी दवा के रूप में लिया जाता है। जैसे आपने कोई मान लीजिए एंटीबायोटिक लिया है, तो एंटीबायोटिक का जो प्रभाव है वो शरीर पर नकारात्मक भी होता है, तो उसके प्रभाव को थोड़ा नकारात्मक रूप में कम करने के लिए कभी-कभी हम प्रोबायोटिक का उपयोग करते हैं।
तो बिफेडोबैक्टीरिया क्या है, एक बड़ी प्रजाति है जो स्तनधारियों में जठरांत्र यानी जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक होता है उसमें सूक्ष्म जीवों को एक तरह से बनाने का काम करती हैं और वहां पर उपस्थित रहती हैं और इन्हें प्रोबायोटिक के रूप में उपयोग किया जाता है। और 60 के दशक के पहले आप देखें तो इस तरह के जो बिफिडोबैक्टीरिया है इनको लैक्टोबैसिलस बिफिडस कहा जाता था। देखिए इन बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो ये ऐसे समूह से संबंधित है जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया भी कहा जाता है। कारण यह है कि लैक्टिक एसिड जो बैक्टीरिया है वो दही और पनीर का जो किण्वन होता है, फर्मेंटेशन है, उसमें एक तरह से पाए जाते हैं। तो इसी तरह के बैक्टीरिया सामान्य रूप से हमारी आंत में भी पाए जाते हैं। तो बिफिडोबैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो एंटीबायोटिक के विपरीत प्रोबायोटिक के रूप में उपयोग किए जाते हैं और इन्हें फ्रेंडली बैक्टीरिया भी एक तरह से कहा जाता है। तो ये खाद्य पदार्थ को तोड़ने, शरीर को पोषक तत्व लेने में मदद करते हैं और खराब बैक्टीरिया का जो एक तरह से हमारे शरीर में प्रभाव है उसको एक तरह से रोकने में मदद करते हैं। एंटीबायोटिक अगर आप उपयोग करते हैं तो बिफिडोबैक्टीरिया लेने से आप अच्छे जीवाणुओं की जो मृत्यु या खराब जीवाणुओं द्वारा होने वाले नुकसान है उसको रोक सकते हैं। तो अच्छे बैक्टीरिया शरीर में बने रहें इसके लिए प्रोबायोटिक एक तरह से लिए जाते हैं अगर आप एंटीबायोटिक का उपचार अपने शरीर में किसी भी बीमारी के लिए कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि बिफिडोबैक्टीरिया उन कैटेगरी के बैक्टीरिया हैं जो एक तरह से हेल्दी बैक्टीरिया या फ्रेंडली बैक्टीरिया माने जाते हैं हमारे शरीर के लिए। तो उन्हीं के संबंध में हमारा एक प्री का क्वेश्चन है, बिफिडोबैक्टीरिया मानव के आंत में सामान्यतः पाए जाते हैं, इन्हें कृत्रिम रूप से निर्मित करके दवा रूप में लिया जा सकता है। अगर हम प्रोबायोटिक्स की बात करें तो ये बिफिडोबैक्टीरिया का ही एक तरह से उदाहरण है, तो कृत्रिम रूप से बनाकर इन्हें दवा के रूप में भी लिया जा सकता है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर है आपका सी। UPSC में आपका एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि एक फुटबॉल क्लब का नाम देकर कि ये किस देश से संबंधित है। तो हमने यहाँ पर सिर्फ दो देशों को लिया है, यानी इंग्लैंड और स्पेन के फुटबॉल क्लब को यहाँ पर डिस्कस किया है। आप अन्य फुटबॉल क्लब को भी ध्यान रखें किस देश से वो संबंधित है और वो किस किस लीग में खेलते हैं, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एक चैंपियंस लीग का जो क्वार्टर फाइनल है जिसमें बार्सिलोना हार गया था बायर्न म्यूनिख से, तो उसी के संबंध में हमारा क्वेश्चन है। तो ये स्पेनिश कुछ आपके क्लब हैं जैसे रियल मैड्रिड या बार्सिलोना, एथलेटिक बिलबाओ या एटलेटिको मैड्रिड, सेविला और वैलेंसिया। और यहाँ नीचे आप देखें तो ये इंग्लैंड के प्रमुख क्लब हैं जिसमें Manchester United, Liverpool, Manchester City, Arsenal, Chelsea, Tottenham Hotspur, Everton, Aston Villa, Newcastle United, West Ham United, Leicester City और वॉल्थम वंडरर्स और क्रिस्टल पैलेस शामिल हैं। तो ये ब्रिटिश एक तरह से आपके कह सकते हैं फुटबॉल क्लब है, ये स्पेनिश। तो आपको ध्यान रखना है किस देश के प्रमुख फुटबॉल क्लब है। इसी के संबंध में एक क्वेश्चन है लास्ट आपका, निम्न में कौन स्पेनिश फुटबॉल क्लब नहीं है? तो रियल मैड्रिड, देखिए आप स्पेन के फुटबॉल क्लब ध्यान रखें, बहुत सारे वहां के अलग-अलग शहर या क्षेत्र के नाम पर हैं, जैसे मैड्रिड, बार्सिलोना या बिलबाओ। तो ये स्पेन के अलग-अलग जो शहर है, क्षेत्र है, उनके नाम है। एस्टन विला अगर आप देखें तो नहीं अलग है, तो इसीलिए आपका आंसर है सी, क्योंकि ये ब्रिटिश फुटबॉल क्लब है एक तरह से। तो आंसर यहाँ पर आपका सी है। तो ये हमारा 16 अगस्त 2020 का समाचार विश्लेषण था। आने वाले समय में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से प्रस्तुत करते रहेंगे। जो दिए गए प्री और मेंस के क्वेश्चन है इनकी आप प्रैक्टिस करते रहें। धन्यवाद।